एक ऐसा देश भी है जो हमसे सात साल तीन महीने पीछे है। इतना ही नहीं, वहाँ एक साल बारह का नहीं बल्कि तेरह महीने का होता है। ये कौन सा देश है? यहाँ समय इतना पीछे क्यों चल रहा है? यहाँ साल बारह की जगह तेरह महीने का क्यों होता है? इन सभी सवालों के जवाब काफ़ी रोचक है। देश का नाम है ethiopia, जिसकी राजधानी अदीस अबाबा है। ethiopia अफ्रीका का सबसे पुराना स्वतंत्र देश है और अर्मेनिया के बाद दुनिया का दूसरा सबसे पुराना आधिकारिक ईसाई राष्ट्र है। Worldometers elaboration of the latest United Nation के आंकड़ों के अनुसार ethiopia की वर्तमान जनसंख्या 11.4 करोड़ है। ethiopia पूर्वोत्तर अफ्रीका क्षेत्र में है, जिसे हॉर्न ऑफ अफ्रीका के रूप में भी जाना जाता है। यह अफ्रीका में नाइजीरिया के बाद दूसरा सबसे अधिक आबादी वाला देश है। इसके उत्तर में इरिट्रिया, उत्तर पूर्व में जिबूती, पूर्व में सोमालिया, दक्षिण में केन्या और पश्चिम में सूडान है। अम्हारिक ethiopia की आधिकारिक भाषा है। हालांकि अंग्रेजी, इतालवी, फ्रेंच और अरबी भाषाएं व्यापक रूप से बोली जाती है। बड़े शहरों और कस्बों के बाहर के क्षेत्रों में स्वदेशी भाषा बोली जाती है। इनमें से सबसे आम है ओरोमिया और तिग्रिनिया। ethiopia में ऐतिहासिक और सर्वाधिक खूबसूरत शहर अदीस अबाबा ethiopia की राजधानी और अफ्रीका में शॉपिंग व बाजार के लिहाज से सबसे बड़े शहरों में से एक है। अडामा एडिस के पास एक लोकप्रिय शहर जिसे जिसे नजरत के नाम से भी जाना जाता है। दीरदवा दूसरा सबसे बड़ा शहर है। गोंडर सतारहवीं और अठारहवीं शताब्दी के दौरान ethiopia की प्राचीन राजधानी थी। हरार दीरदवा के पास प्राचीन दीवार वाला शहर है। मेकेला त्रिज्ञान हाईलैंड्स का लोकप्रिय शहर है। दुनिया में पहले जूलियन कैलेंडर का इस्तेमाल होता था, फिर पंद्रह में ग्रेगोरियन कैलेंडर की शुरुआत हुई। लगभग सभी ने इस कैलेंडर को अपना लिया, लेकिन कुछ देश इसके विरोध में भी थे। ethiopia भी इस कैलेंडर का विरोध कर रहा था। बता दें कि ethiopia में इथियोपियन कैलेंडर का इस्तेमाल होता है। इस देश ने कभी भी जूलियन या ग्रेगोरियन कैलेंडर को नहीं अपनाया। इथोपियन कैलेंडर में एक साल में तेरह माह होते हैं। इथोपियन का नया साल 10 या 11 सितंबर से शुरू होता है। 12 महीनों में हर महीने 30 दिन के ही होते हैं। आखिरी महीना पेग्यूमे कहलाता है, जिसमें पाँच या छः दिन आते हैं। साल में जिनकी गिनती नहीं होती, इन दिनों को छोड़कर ये महीना बनाया गया। दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें और हम आपको मिलते हैं अब अगली वीडियो में।